दुर्ग जिला भाजपा मीडिया प्रभारी केस चोहान जो कि स्वयम भी एक कुशल राजनीतिग्य हैं और काफी सकरीता से प्रभार पर रहकर कारे कर रहे हैं उन्होंने राजनीति क्या है इसका परिवेश क्या है और एक कुशल राजनीतिग्य में क्या गुण होने चाहिए साथ ही राजनीती में पैसा क्या माने रखता है जैसे विश्यों पर Grand A.C.N. निउस से खास चर्चा की आये देखते हैं चर्चा के खास अंश सबसे पहले जानना चाहूंगी कि राजनीती जो है उसमें कुछ ही लोग सक्सेज हो पाते हैं जबकि एक ऐसा फोबिया है या ऐसा कीड़ा है किसी को काट लेता ही तो सिबच ने पाते हैं एक्चरी हर फिल्ड में आप देखेंगे तो जो सक्सेज की परसंटेज है वो एक आध दोई परसंट होती है लेकिन जो राजनीती है और जो हम चितरपद देखते हैं फिल्में देखते हैं फिल्म इंडस्ट्री देखते हैं उसमें ग्लैमर जाता रहता है और ग्लैमर जहाँ जादा रहेगा, वहाँ पर लोग आकरशित बहुत जादा होंगे, लेकिन उसके पीछे की जो चीजे रहती है, वो हम समझ नहीं पाते हैं, हकीकत नहीं समझ पाते हैं, जो सामने दिख रहा है, उसको देख के हम आकरशित होते हैं, हम आते हैं इसमें, और उसको पीछे की नॉलेज को देना जरूरी है, तो पीछे की नॉलेज हम लियते नहीं है, इस वज़याँ से अंसकस होगे चले आते हैं, देखा गया है कि राजनिती की परिवेश्ट बहुत आकरशित करता है लोगों, एक छोड़ा सा कारे करता रहता है, वो अपने पड़ा अंकरशन का केंद्र भी होता है, लेकिन वो यह नहीं देखते हैं कि उसके पीछे की जो महनत है, उस नेता की जिसको आदर्श मान रहा है, वो कहां से आया है, कौन सी उसकी ऐसी महनत हुई होगी, क्या उसने नॉलिज दिया होगा, कैसे उसने मैनेज किया होगा, सब चीजे कैसे उसने टेकल किया होगा, वो उससे दिखाई नहीं देता है, सिर्फ यह दिखाई देता है कि वो एक कुशर राजनेता है, और वो यह से लोगों को संभोधित कर रहा है, मन चमाना माइक पार रहा है, तो उसके बाद उसके पीछे की उसकी संघर्ष जो है, वो उससे बं नहीं चाहिए और वो कभी नहीं बताता है कि मैं ऐसे करके इतना संगाश करके मैं आगे आया हूँ या मैंने ये मुकाम हासिल किया है या मैंने ये पद हासिल किया है या मैं ये चुनाओ जीता हूँ ये मैं क्यों जीता हूँ कैसे जीता हूँ वो उसकी खुद की पुंजी र जो वो ना बताके वो सामने जो दिख रहा है बस उतने ही दिखना चाहता है। आपने बहुत अच्छी बात कही कि कुछल राज नहीता जिसे कह सकते हैं, वो अपनी बीती हुई जिंदगी में कैसे आगे बड़ा ये साजा नहीं करता है। आपने पुरी सफ़र नामे को प्रस्तूत करता है। ना-णा-णा, उसको भी प्रस्तूत नहीं करता है कोई अक्टर होता है वो अपनी पूरी 90% लाइफ को छुपा के रखता है सिर्फ 10% लाइफ को सामने करता है जो उसने जो बताने के लायख है सिर्यव वोही बताता है।лож Sw statute लिक्ले करता है लेकिन वो बताता नहीं है और अपने उसको आगे बढ़ा देता है तो ऐसी कौन सी महतुपूर्चीज है या फिर पल है या फिर कारे है जो राजनीती में आने से पहले करें ताकि फिर बात में कुशवर राजनीती गिकार दर्जावी मिले और राजनीती की शेत्र में पहचान में देखें कोई भी चीज इमारत खड़ी होने से पहले उसके बेस तयार करना बहुत ज़रूरी होता है एक होता है उसमें नौलेज लेना और नौलेज आप जीवन भर लेते रहते हैं उसमें फिर्ड में रहके भी लेते रहते हैं लेकिन सबसे पहले आप खुद का मजबूत करें, उसके बाद अपने परिवार को मजबूत करें, उसके बाद ही आप राजनीती में आए, अगर आप फाइनेशनी तोर पे अगर आप अक्षम हैं, तो आप बिलकुल मताईए, वहाँ पर आपका शोशन होगा, अगर आप आगे राजनीती में आप आ सकते हैं, उसमेह दे सकते हैं, उसमें अपनी आजमाईश कर सकते हैं, उसमें अपनी आजमाईश कर सकते हैं, राजनीती में पैसे लगा करकी भी कई लोग आके बढ़ जोई, तो किस तरह का ये है, क्या बिना पैसे लगा है राजनीती में आगे तो आपके साथ पैसा लगाने वाली भी मिल जाते हैं, और कभी भी आप पैसा, डायरेक्ट पैसा मत लगवाईए किसी से, आप संसाधनों के रूप से पैसा लगवाईए, आप इंडायरेक्टली रूप से पैसा लगवाईए, अगर मान लीजे कि किसी को आपको, जैसे मान ल किसी को तो पैसा मत मांगे किसी से गिफ्ट लेकर चले अगर किसी को देना है तो मतलब यह बात बोलने जानी बाती है कि आपको इंडाय डूप से संसाधनी कट्टे करने चाहिए जो आपके उपर विश्वास व्यक्त कर रहा है विश्वास आपके पतब आएगा जब आप काम कि बन जाते हैं जब उसको आपके अंदर एक फूचर दिखने लग जाता है तब वो सामने वड़ा आदमी आपको संसाधन के रूप से पैसो के रूप से आपको मनद करने लग जाता है, वह ऐसा सोचता है कि मैं इसके उपर इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मेरे को आगे चलके फाइदा मिलेगा, ऐसा वो सोच कि वो आपके उपर पैसा लगाता है, लेकिन वो आप सक्षियत बने कि आप एक ऐसी सक्षियत बने कि साथ के तवर पे हो, या साथ के तवर पे हो, या पावर के तवर पे हो, या कोई दूसरी तवर पे हो, या उसको ऐसा लगना चाहिए, सामने वाले को लगना चाहता है, कोई सेवा ही करना चाहता है, सेवा करने के लिए बहुत सारी लोग राजनीती में आते हैं, करना सची ह जाके सेवा नहीं कर सकता हूँ, सबने समाज की, तो वो भी आपके उपर पैसा लगाता है, कि जो मैं नहीं कर पाया हूँ, मेरे जरीए वो करेगा, जैसे वीवेका नंजी, वीवेका नंजी के गुरू थे, रामकृष्ण परमांस, रामकृष्ण परमांस बुर्य हो चुके थे, उनकी एनर्जी थोड़ी सी कम हो चुकी थी, और जब वीवेका नंजी उनको मिले, तो वो रात भर रोते होते नाचे थे, कि मेरा काम अब ये करेगा, तो उन्होंने बहुत सारे शक्तियां दी, बहुत सारा उसका सपोर्ट किया, और वीवेका नंजी को एक और और ज्यादा काम आने वाला बनाया, तो उसके जरीए, वीवेका नंजी के जरीए उन्होंने अपना काम किया, क्योंकि वीवेका नंजी में बुद्धी थी, बहुत जादा, और इसमें इनमें जो था, रामकृष्ण परामनस जो था, वो आत्मिक बर्द ज्यादा था, वो वो एमोशने बहुत जादा थे, और लेकि में बहुत जादा बुद्धी नी दे, क्योंकि वो पढ़े लिखे नी थे, रामकृष्ण परामनस जी, बुद्धियों को मेंती है वीवेका नंजी से, और तब वो अपना जो काम कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, तो आप भी वीवेक कि अपना ज्यान दिया या माध्यम माना, तब उनको पता था कि ये समाज में और दुनिया के लिए एक मिसाल पिशुआ है, तो जैसा कि अभी मैंने आप से चर्चा किया था, और आपने बताया था कि पैसे को लोग लगाते हैं, एक राजनेती को खड़ करने या उसे जिस गोड़ा किसको मान रहा है, हम तो यही चाहते हैं कि ये आदमी जीतेगा, लेकिन ये आपके विवेग के उपर है कि यो जीतेगा कि नी जीतेगा, तो आपको उस घोड़े पे दाव लगाना है, जो सही में जीतने वाला है, और वो आपके विवेग पे निर्भर करता है, आ आज के बारे में भी हमको बताया अपने, तो समझाओ, सिडी तर सिडी अगर चर्चा चल रही है, तो मैं बहुत ही आगे आजाती हूँ और आज का जो जेल भरो आंदोलन था, जो आज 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 किया गया, इसके बारे में चर्चा करना चाहूंगी कि ऐसे चर्चा है कि अब जनता पाटी के पास कोई मुद्दा नहीं रह गया, इसलिए वो प्रदेश सरकार की या तो कारा कानून कह ले या दुगला की फर्मान का नाम लेकर कि जेल भरो आंदोलन को का स्रिप दिखावा कर रही है, तो ये कहां तक सही है, जेल भरो आंदोलन कितना सही रहा क्या चा कि भीया हमारे से ये पूछा जा रहा है, हमसे वो पूछा जा रहा है, हमसे वो पूछा जा रहा है, तो वहापर एक सियार होता है, सियार बोलता है कि आप से कुछ भी पूछा जाए, तो आपको ये बोलना है कि आपके पास कोई मुद्दा नहीं है, तो ये सोचके समझके कि तो एकी य्यांसर मिल गया, कि आप के पस कोई मुद्दा नहीं है, कि यह गोहरा है, तो आप इबके पास कोई मुद्दान नहीं है. शराब बंदी के बाद उठाया है तो आप बोलते हैं आपके पास कोई मुद्दा नहीं है 2500 जो बेरोजगारी बत्ता है वो आप नहीं दे रहे हैं आप बोलते हैं कि उसके आपके पास कोई मुद्दा नहीं है जो कवर्धा में जो मामला हुआ जंडा का मामला हुआ आप बोलते हैं कि उसके बाद कोई आपके पास कोई मुद्दा नहीं है कितने मुद्दे नहीं है हर चीज में आप मुद्दवीन बोलते हैं हमारे को और आपको क्योंकि ये सिर्फ सिखाया गया है कि आपको सिर्फ ये बोलना है आप जवाब तो देनी सकते, आपको सिर्फ यह बोलना है कि आपके पास मुद्दा नहीं अब बात करते हैं यह वालूब हमारे समिधान में एक अभिव्यक्ति की आजादी है अभिव्यक्ति की आजादी हमें बोलने का पूरा हक है हमें वो चीज बोलने का जरूर हक है जो हमारे फेवर में है या हमारे हक की लड़ाई है उसको बोलने का हक है आज आप समुद्रीक या सर्वजनिक जो धरना प्रदशन है या कोई भी प्रदशन है उस पे आप 14 कणिकाएं आपके 19 पॉइंट है उसमें 14 कणिकाओं का एक फॉर्म है उसको आपको भरना है उसके बाद पर्मिशन तो आपको लेनी पड़ती है कोई भी धरने की लेकिन उसमें आपको एविट देविट देना है अब अब एविट देके आपको मना भी किया जा सकता है कि आप ये धरना नहीं यह दरना संचाली नहीं कर सकते हैं या आपको बीच में से अगर वो चुटा कणिकाएं आप फोलो नहीं कर रहे हैं तो आपको बीच में से उठा के भी मतलब उसको धर्णा प्रदेशन को खतम निकिया जा सकता है आज ये धर्णा प्रदेशन खतम ये सोच कहां से निकलती है ये सोच इसलिए निकलती है कि या तो आपके खिराब बहुत सारे धर्णा प्रदेशन हो रहे हैं जैसे किसान का धर्णा प्रदेशन हो रहा है अलिमित सब को खतम करने ही और आगे जो आपके डिएर साल बचे हुए हैं चुनाओं में आगे भी धर्ना प्रदेशन ना हो उसको भी लगान लगाने के लिए कि हमारे सरकार के खिलाप आजकता मत पहले नेगेटिविटी मत पहले उसको पहले ही आपन दमन कर दिया जाए यह दमनकार नेती जो है यह प्रदेश सरकार की मिल्कुल है यह जो लौ था एक्चुली में यह समिधान में लिखा गया है कि आप इस टाइप का लौ बना सकते हैं धर्ना को रोक सकते हैं धर्ना प्रदेशन को रोक सकती इस तो रोका जा सकता है यह लौ में है वो सुच्छा के नुसार कि कोई भी राज्य सरकार कोई भी केंद्र सरकार यह इस टोप के कानून को लागू कर सकती है यह किसका लौथा यह अंग्रेजों का लौथा वुष्ट लौग को आपने लेके और उसको समिधान मना दिया अभी यह 14 कनिकाने आप पूरी नहीं करेंगे तो आप समिधानी गु तो यह दमनकारी नीतियों के खिलाफ आज का धरना प्रदशन था हमारा और जो की हजारों की भीड में लोगों ने उसमें हिस्सा दिया जह दुरूग और विलाई के जो जिला के सभी पतादिकारियों ने बहुत बढ़ चल के इस्ता लिया और गिरफतारियां दी और उसके क्या लगता है अपको आने मरे दिनों में कैसा अथा पड़े गा इस आंजल भारों दुलल्ड अगर हम किसी भी चीज को एक उबली भी उठाते हैं तो उसका भी असर होता है एक थाश पाली का गिळास यहां से इस साइड भी रखते है तो उसका भी असर होता है आखलया तो इतने हजारे रो लोगों का धरना प्रदशन – जेशान सेवब का अभाम महीं आएगा कोई भी आंदुलत और कोई भी किसी की खिलाप भी आवाज जो कोई होती है वो एक व्यक्ति-मिशेश के खिलाफ आवाज होती है को हमारे व्यवस्था मतला है आप व्यवस्था सुधार दीजिए, हमारे को आप से कोई लेना देना नहीं, जो इस व्यवस्था को गलत करता है, जो इस व्यवस्था को गलत रूप में लगा देता है, तो उसके खिलाफ ये होता है, व्यक्ति के खिलाफ नहीं है, व्यवस्था के खिलाफ है, ये भी जो ध आप अगर चुप चाप बैठेंगे तो जैसा चब रहा है और इसका असर क्या है कि आज तो ये धर्ना प्रदरशन पर रोग लगाई गई सारवजनिक चीजों पर रोग लगाई गई इससे बड़े इस्टप फिर उठते हैं तो उससे उसको जवाब देने के लिए बहुत जरूरी तो आपका बहुत बहुत धन्य आप हमारे स्टूरियों में आए राजनीती के पहले सिड़ी और आकरी दुनों के बीज का नहीं से चर्चा के तो ये थे के शोहान सर राजनीती को लेकर चर्चा हमारे साथ में की इस नए खास पेशकरस के पहले महमान थे और आने वाले दिनों में हमारे सब कई महमान चु तक के ले ले लेश का.